वेलकम बैक गाइस, स्वागत है आपके पास फिर से MSc maths classes के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों Tansar ANALYSIS जो है उसमें unit 5th जो वो पढ़ रहे हैं उसका एक छोटा सा पार्ट और है वो कंप्लीट कर लेते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। थोड़ी सी वॉइस जो है वो उसमें हल्का सा बुखार जुकाम है उस वजह से और वॉइस में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो देखते हैं कुछ क्वेश्चन जो है वो इस प्रकार से है हमारा कि इफ़ ए की power iota is contravariant vector, A की पावर आयोटा क्या है, एक कॉन्ट्रा वेरिएंट वेक्टर है। देन हमें बताना है कि divergence of A iota equal to one upon root G del upon del x की पावर आयोटा इंटू ए की power iota root of G. ठीक है, ये पावर में है जी जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो अपन करते हैं इसका सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन करने से पहले आपको बता दें 13, 16, 19 में पूछा जा चुका है। ठीक है, हो सकता है इस साल के लिए इंपॉर्टेंट हो। तो जो कॉन्ट्रा डाइवर्टिव जो डेफिनेशन होती है उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, the covariant derivatives derivatives of A iota is, तो ये क्या होगा, ए की पावर आयोटा और base of G equal to del A की power iota upon del x की पावर में जे प्लस ए की पावर आर। आर यहाँ पे कोई अनदर फंक्शन होता है जिसकी वैल्यू बता देंगे। ठीक है, ये क्या होती है, एक मैट्रिक्स होती है, यहाँ पर ये जे है, बट यहाँ पर क्या है, ये कॉन्ट्रा वेरिएंट है। ठीक है, क्या है, कॉन्ट्रा वेरिएंट। अगर ये कॉन्ट्रा वेरिएंट वेरिएंटिंग है तो हम यहाँ पर क्या बताएंगे इसको कि आई जो है, आई एंड जे जो है ये क्या है, कॉन्ट्रा वेरिएंट है। देन यहाँ पर हम बता सकते हैं कि आई जो है वो इक्वल टू होगा जे के। अब जहाँ जहाँ इस कंडीशन में जे है वहाँ पर अपन आई रखेंगे। ओके, यानी कि हमारा जो डाइवर्जन होगा ए आयोटा का, ए की पावर आयोटा का, वो क्या हो जाएगा, ए की पावर आयोटा इंटू आयोटा। तो इसकी वैल्यू हम क्या रखेंगे यहाँ पे, डेल एक्स की पावर, सॉरी, ए की power iota upon del x की पावर आयोटा प्लस ए की power iota into iota, and R तो एज दिस रहेगा, लेकिन जे की जगह अपन क्या रखेंगे, आयोटा, क्योंकि ये कॉन्ट्रा वेरिएंट है इस वजह से। ओके, यहाँ पे देखना इसको थोड़ा सा सोल्व कर देते हैं कुछ अलग तरीके से। डेल ए की power iota upon del x की पावर आयोटा प्लस ए की power R one upon root G del upon del x की पावर आर और रूट जी। ठीक है, ये हमारे क्वेश्चंस में हमें गिवन था। हमने सिर्फ सिंपल सा इतना सा किया है कि रूट जी से मल्टीप्लाई एंड डिवाइडेशन दिया है। ओके, कुछ अलग नहीं किया है। अब हम क्या करेंगे, चेंजिंग Dummy r tends to I, यानी कि जहाँ पर हमें आर दिख रहा है वहाँ पर हम आई लगा देंगे। सिंपल कर दें, यहाँ इस ऊपर वाली कंडीशन में सिर्फ आर हमें एक ही जगह दिख रहा होगा या फिर दो जगह दिख रहे होंगे, तो उन्हीं को थोड़ा सा यहाँ पर चेंज कर देते हैं, एक्स की power I and root of g, ठीक है। तो यहाँ पर आर यहाँ पर था और यार आर यहाँ पर है, तो हमने यहाँ पर इसको चेंज करके आई लिख दिया और ये पावर में है, इस चीज़ को ध्यान रखें कि ये पावर में है। ओके साथियों, तो यहाँ पर इसका जो डाइवर्जन होगा वो क्या होगा, ए की power iota equal to one upon root g del upon del x की power iota a iota root of g. यही तो पूछा था हमसे, सिंपल था, क्यों था अब वो यहाँ पे देख लो एक बार। ये वाला फंक्शन था, इसकी वैल्यू है हमारे पास one upon root g del upon del x की पावर आयोटा इंटू ए की power iota root of g equal to zero, ठीक है। ये क्या होता है, equation of continuously satisfied by the contravariant vector a iota, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमें क्या मिलेगी, जीरो मिल जाएगी। तो यहाँ से हम एक बात और बताएँगे, वो क्या, तो जीरो होने की वजह से हम इसको क्या कहेंगे, is called the equation of continuity, equation of continuously satisfied by the contravariant vector a iota, vector a की पावर आयोटा, ठीक है। तो ये कंटिन्यूसली होने की वजह से क्या हो जाएगी, कॉन्ट्रावेरिएंट हो जाएगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सवाल की तरफ। वीडियो को रोक दिया गया था क्वेश्चंस को लिखने के लिए। क्वेश्चंस क्या है कि प्रूव that ए की power iota j base of g j equal to one upon root g del upon del x की power j root of g a I j plus a की पावर जे के। यहाँ पर ये जो फंक्शन दिख रहा है आपको ये जे है, ओके, आई जे एंड के। साथ में हमें बताना है कि show that the last terms of a I j is skew symmetric. साथ में हमें क्या बताना है, ये भी बताना है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं साथियों। सॉल्यूशन क्या रहेगा कि जब डेफिनेशंस ऑफ कोवेरिएंट डाइवर्टिव्स, ठीक है, by using Definition of covariant derivatives of A I J, ठीक है, ए आई ये पावर में रहेगा आई जे, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमारी जो रिक्की थ्योरम है ना, रिक्कीज थ्योरम जो हमने पढ़ी थी, कौन सी, रिक्कीज थ्योरम, ठीक है, उसको यहाँ पे काम में लेंगे। तो देखना ए की power iota J base of L equal to del A I J upon del X की power L plus A I R J R L plus A की power R J I R and L, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, putting L equal to J and we get, अगर हम आई की जगह, सॉरी एल की जगह जे को पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा वो देखना, ए की पावर आई एंड जे और एल की जगह हमें करना है J equal to del A की power I J upon X की पावर जे। ये जो ऊपर आपको इक्वेशन दिख रही है, यहाँ जहाँ पर आपको एल दिख रहा है, सिमिलरली वहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हैं, एल की जगह जे पुट कर रहे हैं, ठीक है। जहाँ पर एल था वहाँ पे जे पुट किया है। इसको थोड़ा सा सोल्व कर लेते हैं। ये वाली फंक्शन एज this as रहेगी यहाँ पे, प्लस इसको क्या लिख सकते हैं अपन, ए की पावर आई आर है और इस फंक्शन को क्या लिखेंगे, one upon two G del G upon del X की पावर आर प्लस ए की पावर आर एंड जे, और इसको लिखेंगे हम, इसको एज this as रख लेते हैं आई आर एंड जे, ठीक है। देन यहाँ पर क्या करेंगे, again replace R tends to K, क्योंकि हमें आई जे और के में फंक्शन चाहिए इसलिए, ठीक है। तो देखना जहाँ पर आपको आर दिखे वहाँ पर आपको क्या करना है, के में इसको कन्वर्ट कर देना है। देन ये फंक्शन एज दिस एज रहेगा I and J upon del X की पावर जे प्लस ए की power I into K one upon two G del G upon del X की पावर आर प्लस आर की जगह तो के रखना है तो यहाँ पर के रखेंगे, ए की power K J into I K J, ठीक है। रिप्लेस किया है हमने फंक्शन को।
अब देखना थोड़ा सा क्या करेंगे, करते हैं कुछ, ये टर्म्स ध्यान से समझना। अभी जो मैं लिख रहा हूँ वन अपॉन रूट जी, क्या किया है, सिर्फ और सिर्फ रूट जी से डिवाइड और मल्टीप्लाई किया है। उसके बाद में इस फंक्शन को कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ए की power I J upon del X की पावर जे प्लस ए की power I J del upon del X की power J root of G plus K sorry A A की power K J into I K and J. ये जो फंक्शन था लास्ट वाला, ये वाली जो टर्म्स थी, ये वाली, ये एज दिस एज यहाँ पे लिखी है। यहाँ पर इन दोनों में हमने कुछ किया है, एक बार आप देखेंगे क्या किया है, ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। साथ में हमने यहाँ पर एक चीज़ और की और करी है छोटी सी, कि ये जो के था ना, इसको हमने जे में कन्वर्ट किया है सिंपली। तो ये वाला जो फंक्शन है ये एज दिस एज यहाँ रहेगा, ये वाला एज दिस एज यहाँ रहेगा। ये जो वन अपॉन टू जी था इसको हमने क्या लिखा है, root G and upon root G से डिवाइडेड मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। तो इसी को थोड़ा सा अगर और सोल्व करेंगे तो हमारे पास एक न्यू कंडीशन आएगी, वो है ये। इसको क्या लिख सकते हैं, रूट ऑफ जी ए की power I into J plus यहाँ पर है ए की power J K and this function बचेगा हमारे पास आई जे एंड के, ठीक है। यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा है फंक्शन, यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, ठीक है। यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ और मैंने करी है, वो क्या करी है, इसके जो डमी है उसको चेंज किया है, चेंजिंग ऑफ डमीज, यानी कि आई को जे में कर दिया, जे को आई में कर दिया। तो वो आप इस वे और इसमें फंक्शन को देखोगे ध्यान से तो वो पता चल जाएगा आपको, ठीक है। अब इसने एक चीज़ और कही है, वो कही है कि ये स्क्यू साइमेट्रिक होना ज़रूरी है। तो ऑल्सो इसने क्या कहा हमें कि इफ़ ए की power I J is skew symmetric, ठीक है, साइमेट्रिक का इसने बोला है, देन अगर हम लेके चलें कि ए की पावर आई जे और मैट्रिक्स है हमारे पास के, यहाँ पर आई जे है तो ये आई एंड जे हो जाएगा, तो इसकी जो स्क्यू साइमेट्रिक है वो क्या होगी, माइनस ऑफ ए की पावर जे आई, स्क्यू हो गया, उल्टा हो गया ना, जे एंड जे आई, ठीक है।
हो सकता है इसका ऐसा। इसमें यहाँ पे देखना, अगर हम इसके डमीज को चेंज करें तो हमारे पास क्या आएगा, वापस से वही फंक्शन आ जाएगा आई एंड जे। यहाँ पे हमने क्या किया है, डमी चेंज किया है, ठीक है। डमीज को क्या कर दिया, सिंपली हमने यहाँ पर इसको चेंज कर दिया। ओके, अब आप एक चीज़ देखोगे कि यहाँ पर ए की power I J K and I J, ये जो फंक्शन है आर एच एस साइड का, इसको मैं एल एच एस साइड में लेके जा रहा हूँ, तो आपको मिलेगा आई एंड जे में थोड़ा सा फंक्शन देख लेना जो मैं प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूँ। ये वाला function R H S L H S side पे जाएगा तो plus A I J K I and J equal to zero. Then यहाँ पे हमें मिलेगा टू ए की power I J K I J equal to zero, ये मिलेगा। इसी प्रकार आपको जो अनदर हैं, हमारे जो अनदर फंक्शन बच गए हैं उनको बताना है। जैसे मैं एक और यहाँ पे अगर आपको बताने की कोशिश करूँ, चलो मैं बता ही देता हूँ फटाफट, है ना, वरना आप घूमते फिरोगे कि क्या करवा दिया ये वो। देखो ए की पावर के और जे, पहले हमने आई जे को लिया, अब जे के ले लो या के जे ले लो, तो आई बचा था और के इंटू जे, इसका स्क्यू साइमेट्रिक होगा J into K I as this as and J into K. अगर इसके डमीज को चेंज किया जाए तो ये हो जाएगा के जे, ये आई रहेगा, इसके और डमीज को चेंज करें तो के इंटू जे हो जाएगा, ठीक है। और ये चल रहा है इसी के इक्वल में। ये आर एच एस साइड जो है इस साइड लेके जाने पर क्या होगा, एल एच एस को आर एच एस साइड पर लेके जाएं या आर एच एस को L H, L H S पर लेके जाएं, तो आई के इंटू जे और ये माइनस का था इस साइड आएगा तो प्लस का, एंड आई के और जे इक्वल टू में क्या बचेगा जीरो। इनको दोनों को ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा I K J equal to zero. Simple है, कर लोगे, बस यही तो करना है, और करना भी क्या है, कुछ भी तो नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या बता सकते हैं कि हेंस ए की power I J is skew symmetric. किसी भी फंक्शन को आप साइमेट्रिक दिखा रहे हैं तो इस तरीके से दिखा सकते हैं, ठीक है साथियों। तो हमारा जो सवाल है वो स्क्यू साइमेट्रिक के अकॉर्डिंग ए की power I J into J equal to one upon root G और डेल अपॉन डेल एक्स की पावर जे और रूट जी ए की पावर आई जे जो है यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। दोनों क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। ये वाला क्वेश्चन आपसे ग्यारह, पंद्रह और अट्ठारह में पूछा गया है, तो इस साल के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है।
ठीक है साथियों, आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनों से थोड़ा बच के रहिए। आज से एक नई लाइन आपको देखने को मिलेगी, अपनों से थोड़ा सावधान। चलो रखते हैं। Thank you so much.